अस्सलामु अलैकुम। Pakistan ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, हम लाहौर से बोल रहे हैं। 13 और 14 अगस्त सन 47 ईस्वी की दरमियानी रात 12 बजे हैं। तुलुए सुबह आज़ादी।
इस बर्रे सग़ीर ने 1857 से लेकर 1947 तक वो तारीख रकम की जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। Story of Pakistan में आप देखेंगे कि किस तरह सिर्फ 90 सालों में मुसलमानों ने दुनिया का नक्शा बदल दिया। इस लाजवाल दास्तान में किन मुस्लिम रहनुमाओं ने अपना कलीदी किरदार अदा किया, और जानेंगे वो छोटी छोटी कहानियां जो आज से पहले किसी ने नहीं सुनी। सर सैयद अहमद खान का मुसलमानों को बेदार करना, मुस्लिम लीग का कयाम, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का अरूज व ज़वाल, इकबाल का अनमोल तसव्वुर और मोहम्मद अली का जिन्ना से लेकर कायदे आज़म का सफ़र, लाहौर में रक्कत आमेज़ मनाजिर और फिर तुलूए सुबह आज़ादी, ये सब आप जानेंगे इस सीरीज़ में। इसके साथ साथ हिस्सा होगी एक 7th special episode जो सिर्फ कश्मीर पे होगी, इसलिए कि जिस तरह Pakistan कश्मीर के बगैर अधूरा है, इसी तरह Story of Pakistan कश्मीर के जिक्र के बगैर अधूरी है। सवाल ये है कि Pakistan की कहानी कब और कहाँ शुरू हुई और कौन से अहम किरदार इस कहानी का हिस्सा रहे। मेरा मानना है कि Pakistan की कहानी का आगाज़ 1857 में हुआ। इस कहानी के इस दौर के दो अहम किरदार बहादुर शाह ज़फ़र और सर सैयद अहमद ख़ान थे। But before moving forward, I'm going to tell you something very tragic, which is part of this story. The last Mughal emperor. When he was arrested by the East India Company, the next day उनको नाश्ते की मेज़ पे लाया गया और वो शख्स जो एक रात पहले एम्परर था, जब उसके सामने एक ट्रे रखा गया तो उसे देखकर बहादुर शाह ज़फ़र की चीख निकल गई। ऐसी और भी बहुत सी चीखें हिंदुस्तान की हर गली से सुनाई दी। ऐसा क्या था उस ट्रे में और क्यों कुछ सालों बाद बर्रे सग़ीर के मुसलमान जब भी खाना बनाते तो एक मुट्ठी आटा अलग कर देते? कहाँ जाता था वो आटा? ये सब कुछ आप जानेंगे इस किस्त के आखिर में।
1857 के बाद बरतानिया की हुकूमत ने बराह रास्त कंट्रोल संभाल लिया था हिंदुस्तान। जो बगावत हुई थी वो फ़ौज में हुई थी पहले। जिन फौजियों ने बगावत की सबको उन्होंने कत्ल किया, फांसियाँ दी, और जो भागने की कोशिश की उनको पकड़ के उन्होंने, कोई कोर्ट मार्शल नहीं था, बस सामने गोली मार दो। जो कुछ किसी ने बताया कि ये आदमी शामिल था, ये आदमी शामिल था, कि उनके पास रस्से कम पड़ गए, दरख्त कम पड़ गए। और ऐसी उस वक्त की पेंटिंग मौजूद है जिससे मालूम होता है कि कोई जगह ऐसी नहीं थी कि जहाँ पे लाशें टंगी हुई ना हो, और कई दिन तक वहाँ लटकी रही। बड़ा बर्बरियत का जो एक मुजाहरा था वो किया गया ताकि दहशत फैले और आइंदा लोग अंग्रेज़ की हुकूमत के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ ना उठा सकें।
So now we know how brutal was British Raj and why Sir Syed Ahmad Khan felt that he has to do something for his fellow Muslims. अगर सर सैयद अहमद खान वो सब ना करते जो उन्होंने किया तो आज Pakistan ना होता।
अच्छा, फिर इसी दौर में हम देखते हैं कि सर सैयद अहमद खान मुसलमानों के लिए एक रोशनी का मीनार नज़र आते हैं।
अंग्रेज़ों से मुतालबा करते थे कि मुसलमानों को सरकार में नौकरियां दी जाएं, आपने इस कौम को नुमाइंदगी देनी है, नहीं देंगे तो वही असबाब पैदा होंगे बगावत वाले, ये आपके वफादार नहीं होंगे, इनका हक दे, इंसाफ करें, इंसाफ का तकाजा है।
देखिए, उससे पहले कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि मुसलमानों के साथ पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली कोई ज़्यादती हो रही है, या ये रियलाइजेशन भी कि आपकी को पैरिटी में नहीं डील किया जा रहा एक सोसाइटी के अंदर। इसको कहने के लिए भी तो एक कॉन्शियसनेस की ज़रूरत थी, एक विजन की ज़रूरत थी, एक थॉट की ज़रूरत थी। He was the one जिसने वो थॉट हमें दी उस वक्त।
सर सैयद अहमद खान ने एक रिसाला लिखा, असबाब बगावत हिंद। उन्होंने सोचा कि जो मुसलमानों को ये जो पावर स्ट्रक्चर है उससे बिल्कुल एक्सक्लूड किया जा रहा है, अगर मुसलमान पावर स्ट्रक्चर में नहीं आता ये तो बहुत पीछे रह जाएगा, और देखें हिंदू आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा ये तालीम के बगैर नहीं हो सकता। उन्होंने पूरी एक तारीख चलाई, मुसलमान मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद रखी, हिंदुस्तान के कोने कोने में तबलीग की कि आप तालीमी इदारे बनाएं और तालीम हासिल करें, तब आप आगे बढ़ सकते हैं।
मैं हमेशा ये सोचता था कि ऑल इंडिया कांग्रेस तो 1885 में बन गई थी, लेकिन फिर सर सैयद मुसलमानों को सियासत में आने से क्यों रोकते थे? Now I understand why Sir Syed didn't want Muslims to come in politics, because he wanted them to learn the rule of the game.
एक अंग्रेज़ था OH होम, उसने कांग्रेस पार्टी की बुनियाद रखी। जब उसने कांग्रेस पार्टी की बुनियाद रखी तो सर सैयद अहमद खान ने कहा मुसलमानों को, नहीं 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 नहीं, इस पार्टी में नहीं शामिल होना।
कि इंडियन नेशनल कांग्रेस बरसगीर पाक व हिंद की तमाम कम्युनिटीज़ के मसाइल को हल नहीं कर रही। और यहीं से सवाल ये होता है कि सर सैयद अहमद खान ने मुस्लिम कौम को ये कहा कि सियासत में हिस्सा लेने की बजाय अपनी तमाम तर तवज्जो जो है वो आप अपनी तालीम की तरफ हासिल करें।
मुस्लिम साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद रखी। तो मुस्लिम साइंटिफिक सोसाइटी का मकसद ये था कि जो मगरिब में साइंस पे रिसाले, मैगजीन, रिसर्च होती है, उनको उर्दू में ट्रांसलेट करके मुसलमानों में आम किया जाए।
सो टीम तो बन गई थी 1906 में, लेकिन अभी लंबा सफर बाकी था।
This was the whole movement जिसमें बेसिकली उनका ख्याल ये था कि किस तरह से आप अपनी एक आइडेंटिटी को रीअश्योर करें, एक आइडेंटिटी को रेस्टोर करें और अपनी जो सब्जुगेशन है उसको ख़त्म करें, उस चीज़ों को रियलाइज़ करें and come out of your self isolation as well.
Partition of Bengal was the deciding factor for Muslims to understand कि Congress is not sincere with the Muslims of India. इस पर हम अगली किस्त पर बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि बी अम्मा कौन थी और कैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ताज बरतानिया ने बर्रे सगीर के मुसलमानों को धोखा दिया और वो कौन नौजवान थे जिन्होंने All India Muslim League join की। पर जाने से पहले जरा कहानी के अंदर की वो कहानी भी सुनते हैं जिसका जिक्र मैंने शुरू में किया था।
जिस वक्त बहादुर शाह ज़फ़र को गिरफ़्तार किया गया तो 3 शहज़ादे उस वक्त मौजूद थे। फिर ये हुआ कि नाश्ते में आप जिस तरह से सुबह को अंग्रेज़ को ट्रे में आप बिस्किट है, चाय है, नाश्ता रख के देते हैं, तो सुबह के वक्त ट्रे में ऊपर कपड़ा डाला हुआ था और शहज़ादे और शहज़ादियों के सर थे, सिर्फ दिल दुखाने के लिए। उनके खिलाफ मुकदमा चलाया गया 5-6 महीने के बाद। अब देखें मुकदमा क्या है कि बादशाह है, मालिक है हिंदुस्तान का, उस कह रहे हैं इसने गद्दारी की है। गद्दारी के मुकदमे में उन्होंने उनको उम्र कैद की सज़ा दी और ये किया कि इसको मुल्क से भी निकाल दो, जलावतन कर दो।
क्या इतनी आसानी से सर सैयद ने मुस्लिम कौम को पढ़ा दिया? नहीं। गाजीपुर में जब मदरसा कायम किया तो उसके लिए चंदा भी तो चाहिए था कि जो उनके साथ लीडर्स मौजूद थे उनको कहा ठीक है मुसलमान घरानों के पास पैसा नहीं है देने के लिए, फंड नहीं है, आप इस तरह करें कि 3 टाइम घर का खाना तो पकता है ना, एक आटे की मुट्ठी एक तरफ खातून ने खाना डाल, और हर महीने सर सैयद अहमद खान खुद जाते थे हर घर और उसको आटे को कलेक्ट करते।
उस आटे को लेके उसको हम देखते हैं कि आटे को कलेक्ट करके उसको बेचा जाता था। बेच के जो पैसे हासिल होते थे वो इन स्कूलों की उस पर लगाया जाते थे।
मिलकर एक एक झोंका आखिर तूफान बना था, यूं Pakistan बना था, यूं Pakistan बना था।